25 मईई को छटे चरण में सुल्तानपूर में चुनाव है, सुल्तानपूर से बीजेपी प्रत्याशी मेनका गांधी चुनावी मैदान में है चुनाव प्रचार के बीच मेनका गांधी से हमारे समवरता अमिद गर्ग शुकला ने खास बात शीद की मेंका गांधी ने क्या कुछ कहा सुनी है प्रदर्शन और बेतर होगा हां पिछली दफर तो मैं नहीं थी या तो फिर भी और प्रतिद्वांदी बहुत ताकतवर थे इस दफ़ा लिहास हुआ है क्योंकि पिछली बार अंतर हारजीत का बहुत कम था मैं साड़े चौदा हजार क्या असपास चौदा हजार इस बार उससे बेतर रहेगा क्या फैक्टर होंगे मैं जिसके आधार पर आप मान रही है पंच सालिक सांसत के तोर पर आपने जो काम किया है डबल इंजन के सरकार की जो प्लबदिया है उसके आधार पर कॉम्बिनेशन है बिटा एक तो जो सरकार ने किया है और दूसरा जो हमने मिल करके यहाँ इस छेत के लिए किया है मैं सामने इस बार राहुल और अखिलेश एक साथ आ गए है और राहुल गांधी ने कन्नोज में रैली को संबोधित करते हुए कि इस बार गडबंधन का तूफान है उत्तर प्रदेश में वैसा कुछ देख पा रही है आप मैं सुल्तानपूर में तो नहीं देख पार हूँ यहां नहीं है उत्तर प्रदेश में बीजेपी का लक्ष असी सीटेओं का है आपको लग रहा है उस लक्ष के तरफ पार्टी आगे बढ़ रही है यह भी मुझे नहीं मालूम आप ऐसे इंसान से बात कर रहा है जो सुल्त सुल्तानपूर में हम इस गुल दस्ते में एक फूल बनेंगे जरूर प्रदहनमंत्री के लिए लेकिन उसके बाहर मैंने देखा नहीं मैं आप उन सांसदों में रही है जो कि कोरोना काल के दवरान भी लगातार सुल्तानपूर के लोगों के बीच में रही है आप लगातार से बड़े काम हुए है सडके बिजली सबका उची करन हुआ है और जो व्यवस्ता हैं थे स्कूलों के नवदे लगा करके अन्यद चीज़े लगा करके व्यवस्ता हुई है लेकिन उससे बढ़ करके पहली दफ़ा है शायद कि कोई सांसद इनके व्यक्तिकत मुसीबतों को स सब लोग सुनने लगते हैं पार्टी में विधायक सुनते हैं तो पहली दफ़ा उनको एक व्यवस्ता मिली है जिसमें अपने बोजों को कम कर सकते है डारेक्ट कनेक्ट महसूस कर पार ही है पबलिक मैं अयद्ध्या यहां से बहुत जादा दूर नहीं है दिब्ब और भब लोगों की दिलों में है लेकिन जबान पर नहीं आई है और हमारा अपना धोपाप है जिस पर हम लोग बहुत पतिश्चित मानते हैं उसको भी मैंने ठीक टाक किया है अगर आप देख ले तो उस पर भी हम लोगों को बहुत गर्व है वो ये रिलिजन एक एशू नहीं है एक सवाल मेरा राहूल गांधी को लेकर है चर्चा थी कि वाइनाट के साथ साथ वो अमेठी में भी एक बार फिर से लोटेंगे अमेठी नहीं लोटे राइवरिली चले गए क्या करण देख पा रही है क्या मालूम बेटा मैं उनके लिए क्या जवाब दे दो मैं नहीं जाब दियू क्यों क्या कर रहत है प्यम मोदी ने भी कहा वीजेपी के तमाम बड़े निताव ने कहा कि हार का डर था उनको मालूम था कि हार जाएंगे इस विए से सेफ सीट पर चले गए मुझे नहीं मालूम इस पर कुछ नहीं कहेंगे आप मुझे पता है चुनाओ की विस्तता है मैं आखरी के एक दो सवाल मैं आपसे और करूँगा एक चर्चा ये भी चल रही थी कि राइवरली से प्रियंका चुनावी मैदान में उतरेंगी और सामने वरुन गांधी होंग मैं क्या कर सकते हूँ? उन्होंने कुछ नहीं कहा इस पर अभी तक तो मुझे कुछ इस पर सही लगा नहीं यहां पर चुनाओ पर चारक लिए परुन जी? नहीं अभी तक नहीं है आगे आएंगी मैं? अब वो आना तो चाहते हैं मैं सोच रही हूँ कि अब मैं ही काफी आगे का उनका सफर मैं संचीप में मेरा आखरी सवाल है क्या मालूम बेटा कौन भविश्यव देख सकता है मुझे मालूम है कि वो काबिल है और इमानदार इंसान है लिखते पढ़ते भी बहुत अच्छा है जो भी करेंगे देश के लिए अच्छा ही करेंगे समय निकालकर न्यूज 18 से बातचीत करने के लिए मिनका गांधीजी ने बताया कि सुल्तानपूर में जो काम काच किया है उसके आधार पर एक बार फिर से हाँ पर कमल के लेगा